मॉर्निंग एवरीवन, आज हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं आपके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ऑफ shell से लेकर आप किसी Chemical Compound को कैसे बना सकते हो उसके बारे में बात करने वाले हैं। तो चलिए समझते हैं। देखिए, सबसे पहले किसी भी atom में तीन चीज कॉमन होते हैं। क्या क्या? कि उसमें Electron भी होते हैं, Proton भी होते हैं और neutron भी होते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर बात होता है कि Electron कहाँ प्रेजेंट होते हैं, Proton कहाँ प्रेजेंट होते हैं और neutron कहाँ प्रेजेंट होते हैं। जैसे समझिए ये एक atom है, ठीक है, अब इस atom में जो इसका सेंटर होगा, मतलब क्या, केंद्र, एक तरह से बोले तो न्यूक्लियस, ठीक है, इसे हम लोग क्या बोलते हैं इन केमिस्ट्री, न्यूक्लियस बोलते हैं। तो न्यूक्लियस में आपका Proton और neutron प्रेजेंट होगा, ठीक है, और उसके बाहर का जो shell होता है या फिर इसे हम लोग क्या बोलते हैं, orbit बोलते हैं, इसमें क्या होते हैं आपके Electron प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, अब हमें आपको पता है कि Electron कैसा चार्ज होता है, नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल है। अगर मैं पूछूं orbit कैसा चार्ज होगा तो नेगेटिव चार्ज होगा। क्यों? क्योंकि यहां पर क्या होते हैं, orbit में Electron प्रेजेंट होते हैं। अगर मैं पूछूं न्यूक्लियस, न्यूक्लियस में क्या प्रेजेंट होता है जी, तो आप बोलिएगा Proton और neutron प्रेजेंट होता है। और अगर मैं पूछ लूं कि आपका न्यूक्लियस कैसा चार्ज होगा, पॉजिटिव या नेगेटिव, तो आप बोलिएगा क्या होगा, पॉजिटिव होगा। क्यों पॉजिटिव होगा? क्योंकि neutron पे किसी तरह का कोई चार्ज नहीं होता है और वहां पर Proton और neutron ही है सिर्फ, तो Proton का चार्ज आ जाएगा। Proton पे कैसा चार्ज होता है, पॉजिटिव होता है, और neutron पे किसी तरह का कोई चार्ज नहीं होता है। ठीक है, अब यहां पर यह बात आता है कि किस shell में या फिर बोलूं किस orbit में कितने Electron प्रेजेंट होंगे। ठीक है, जैसे ये सब सारे क्या है आपके orbit है, के एल एम एन, ये क्या हो गए आपके orbit के नेम हो गए। तो किस shell में कितने Electron होंगे वो हम लोग को कैसे पता चलेगा, चलिए उसके बारे में हम लोग समझते हैं। देखिए shell, कितने shell हम लोगों ने देखा था, चार shell भी देखा था, अगर जरूरत पड़ेगा तो और भी ले सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, तो के एल एम एन, अब के shell में कितने Electron होते हैं, एल में कितने, एम में कितने और एन में कितने। तो के shell में दो Electron होते हैं, एल में एट होते हैं और एम में एटीन और एन में थर्टी टू Electron होते हैं। अब हम लोग को कैसे निकाल सकते हैं इस shell के Electron को, हम लोग कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं कि टू एट एटीन थर्टी टू आया कहां से। ठीक है, तो देखिए किसी भी shell के, किसी भी shell में कितने Electron प्रेजेंट होंगे उसको निकालने के लिए एक फॉर्मूला है आपका टू एन स्क्वायर का। ठीक है, टू एन स्क्वायर का फॉर्मूले से आप क्या कर सकते हो, किस, किस shell में कितने Electron होंगे वो आसानी से आपका निकल जाएगा। एन यहां पर क्या होता है, नंबर ऑफ shell को रिप्रेजेंट करता है। जितना आपका shell रहेगा उसके अकॉर्डिंग क्या करोगे आप, नंबर को रखोगे। जैसे के के लिए, के क्या है, पहला shell है, ठीक है, तो हम लोगों ने क्या किया, एन के जगह वन रखा, तो टू इंटू वन का स्क्वायर तो वन ही होगा, तो क्या आ गया, फर्स्ट shell के लिए आपका दो Electron आ गया। सेकंड के लिए देखिए एल shell के लिए, चूंकि सेकंड के लिए एल तो सेकंड shell है ना, तो इसके लिए हम लोग सेकंड रखें, टू नंबर रखे। अब देखिए टू का स्क्वायर क्या होता है, फोर, टू फोर जा एट, मतलब एल सेल में कैपेबिलिटी क्या है, एट Electron का है, एट Electron से ज्यादा रह ही नहीं सकता, ठीक है। अब एम का बात करें तो एम कितना सेल हो गया, तीसरा सेल हो गया, तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, एन की जगह थ्री रखेंगे, तो थ्री का स्क्वायर क्या हो गया, नाइन, तो टू इंटू नाइन एटीन, तो एम, एम सेल में कितने Electron रह सकते हैं, एटीन Electron रह सकते हैं, ठीक है। और एन सेल का बात करें तो एन क्या हो गया, फोर्थ सेल में आ गया, ठीक है। तो फोर्थ सेल के लिए क्या होगा, फोर का स्क्वायर क्या होगा, सिक्सटीन, तो two into sixteen thirty two, तो एन सेल का जो कैपेसिटी है वो कितना Electron का है, थर्टी टू Electron का है, ठीक है। लेकिन देखिए आप याद रखोगे कि ये तो दो टू एट एटीन थर्टी टू का कॉन्फ़िगरेशन तो सभी एलिमेंट के लिए चलेगा, ठीक है, जितने भी है। आपको पता है अभी तक एलिमेंट का कितने एलिमेंट का खोज हुआ है, वन हंड्रेड एटीन एलिमेंट का खोज हो चुका है, ठीक है। अब उसमें सारा में कॉन्फ़िगरेशन तो two eight eighteen thirty two के अकॉर्डिंग ही चलेगा, लेकिन आप याद रखोगे कि वन से ट्वेंटी तक का कॉन्फ़िगरेशन जो हम लोग के एल एम एन में करते हैं वो कितने होता है, टू एट एट एटीन में जाता है। अब बोलिएगा यहाँ पर तो हम लोग निकालने हैं two eight eighteen thirty two, लेकिन यहाँ टू एट एट एटीन का कॉन्सेप्ट कैसे आ गया, तो ये आपका वन से ट्वेंटी तक ऐसा ही चलता है, ठीक है। अब ट्वेंटी के बाद फिर यही रूल लगता है, ठीक है, तो आप इसमें कंफ्यूजन मत होइएगा, ठीक है। चलिए अब हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं किस प्रकार से हम लोग सेल में बांट सकते हैं। जैसे देखिए सोडियम, सोडियम क्या है, सोडियम का Atomic number क्या होता है आपका इलेवन, Atomic mass क्या होता है ट्वेंटी थ्री। हम लोग देखिए किसी भी एलिमेंट को अगर सेल में बांटते हैं तो उसके Atomic number के अकॉर्डिंग बांटते हैं, ना कि Atomic mass. वहां पर हम लोग को Atomic mass से कोई मतलब नहीं होता है, ठीक है। हम लोग Atomic number के अकॉर्डिंग ही किसी एलिमेंट के सेल को क्या करते हैं, बांटते हैं या तो अरेंज करते हैं, ये बोल सकते हैं। जैसे समझिए हम लोग लिखते कैसे किसी भी एलिमेंट के Atomic number और मास नंबर को कहां लिख सकते हैं उस चीज को भी समझ लीजिए, बहुत ही जरूरी है ये चीज। देखिए एक्स कोई भी एलिमेंट हो सकता है, कोई भी एलिमेंट, ठीक है। अब उसके नीचे क्या लिखा जाएगा आपका Atomic number लिखा जाएगा। किसका Atomic number, उस एलिमेंट का Atomic number, और ऊपर उसका क्या लिखा जाएगा, मास नंबर लिखा जाएगा उस एलिमेंट का, ठीक है। और एक्स आपका कोई भी एलिमेंट हो सकता है, ठीक है। तो यहां पर आप देखिए सोडियम, सोडियम का Atomic number को हम लोगों ने क्या लिखा है ट्वेंटी वन, और Atomic mass क्या हुआ ट्वेंटी थ्री। किसी भी एलिमेंट का आप इस प्रकार से देखते हो ना तो तुरंत आप समझ जाइएगा कि उसका Atomic number क्या बोल रहा है, ट्वेंटी बोल रहा है, मास नंबर फोर्टी। मतलब क्या है, Atomic number किसी भी एलिमेंट के नीचे लिखा रहेगा, मास नंबर ऊपर लिखा रहेगा। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पर हम लोग समझ रहे थे कि सेल में कैसे बांटा जाता है ना, ये चीज को देखिए। तो सोडियम का Atomic number इलेवन होता है, मैंने अभी बताया कि एलिमेंट के Atomic number के अकॉर्डिंग ही सेल में हम लोग डिवाइड करते हैं, ठीक है। तो देखिए टू एट वन हो गया, क्योंकि मैंने बताया ना कि वन से ट्वेंटी तक क्या चलता है, टू एट एट का कॉन्सेप्ट चलता है ना, तो उसके अकॉर्डिंग हम लोग सेल में बांटेंगे। देखिए पहला में दो कैपेबिलिटी था, दो से ज्यादा आ नहीं सकता। दूसरे में क्या था, एट का कैपेबिलिटी था, एट से ज्यादा आ नहीं सकता। तीसरे में एट का कैपेबिलिटी था लेकिन उतना हम लोग के पास था नहीं, वन ही बचा ना, टू प्लस एट टेन हो गया और प्लस वन इलेवन हो गया। तो ये तो सोडियम का आपका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो गया। अब कैल्शियम का देखिए, कैल्शियम का क्या होता है, ट्वेंटी और फोर्टी मास नंबर हो गया। अब देखिए टू एट एट टू बटा बटा, ठीक है, जैसे देखिए एट एट सिक्सटीन हो गया, एटीन और ट्वेंटी, ठीक है, तो ये टू क्या हो गया, इसका आउटर मोस्ट सेल का Electron हो गया, आउटर Electron बोल सकते हैं, ठीक है। अब कार्बन का इसी तरह से हम लोग बांटा बांटे, Atomic number क्या है, सिक्स है, टू फोर में बांट दिए, ठीक है, क्योंकि पहला Electron का कैपेबिलिटी है पहला सेल का दो ही Electron का, फिर दूसरा आठ, फिर आठ, फिर क्या अठारह, ये एक से बीस तक का था, ठीक है, हमेशा याद रखिएगा। तो देखिए इसका फोर, अब देखिए यहाँ पर बात आता है कि किसी भी सेल का, ये तो हम लोग सेल में डिवाइड कर दिए, इसी प्रकार से सेल में किसी भी एलिमेंट को आप क्या कर सकते हैं, डिवाइड कर सकते हैं, अरेंज कर सकते हैं। अब यहाँ पर बात आता है कि हम लोग वैलेंसी, वैलेंसी निकालने के लिए हम लोग किसी भी एलिमेंट का वैलेंसी कैसे निकालेंगे। तो देखो हमेशा याद रखोगे, किसी भी एलिमेंट का वैलेंसी को हम लोग को निकालने के लिए उसके आउटर मोस्ट सेल के Electron से ही निकालते हैं, चाहे कोई भी एलिमेंट हो, ठीक है, उसके आउटर मोस्ट सेल में जितने Electron प्रेजेंट होंगे उसके अकॉर्डिंग हम लोग निकालते हैं। अब एक बात आप हमेशा याद रखोगे, किसी भी एलिमेंट का अगर सेल पूरा कंप्लीट है तो उसका वैलेंसी क्या होगा, जीरो होगा। ये बात आप हमेशा याद रखोगे। देखिए अब यहां पर क्या है कि सोडियम का वैलेंसी, सोडियम क्या है, सोडियम को हम लोग सेल में बांटे हैं तो क्या हुआ, टू एट वन आया, ठीक है। अब यहां पर देखिए वन इसका क्या हो गया, आउटर सेल का Electron हो गया, बोले तो आउटर सेल का Electron है ना, तो वन। अभी यहां पर देखोगे कि ये इसे हम लोग क्या बोलेंगे, वैलेंस Electron. मतलब जैसे देखिए किसी भी एलिमेंट का अगर zero valence, zero outer most shell, outer most shell में अगर कुछ है नहीं तो उसका वैलेंसी भी क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है। अगर किसी भी एलिमेंट का आउटर मोस्ट सेल में अगर वन Electron है तो उसका वैलेंसी भी क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। और अगर किसी एलिमेंट का आउटर मोस्ट सेल में या फिर बोले वैलेंस Electron दो है तो उसका वैलेंसी भी दो होगा, अगर तीन है तो तीन होगा, फोर है तो फोर होगा, ऐसे चलते रहता है। अब हम लोग आगे समझते हैं, देखिए कि अगर फाइव रहेगा तो क्या होगा, उसका थ्री हो जाएगा, ठीक है। और अगर सिक्स रहेगा तो टू, वन, सेवन रहेगा तो वन, और एट रहेगा तो वैलेंसी उसका जीरो हो जाएगा, ठीक है। जैसे मैंने क्या बोला यहां पर देखिए, वन का किसी भी वैलेंस Electron किसी भी एलिमेंट का अगर वन है तो वन वैलेंसी, टू है तो टू, थ्री है तो थ्री वैलेंसी, फोर है तो फोर हो जाएगा। मतलब यहां तक वन से फोर तक सेम रहता है। फिर फाइव के बाद थ्री, सिक्स के बाद टू, सेवन के बाद वन, एट के बाद जीरो, ऐसा क्यों हुआ? देखिए किसी भी एलिमेंट को अगर Electron डोनेट करने, डोनेट करने का रहता है, जैसे अगर यहाँ सोडियम का ही बात करें, देखिए इसको टू एट वन में बांटें, ठीक है। अब यहाँ पर टू एट वन में बांटें, यहाँ पर देखिए इस सेल को कंप्लीट होने के लिए कितना Electron की जरूरत है, सेवन। तो कोई भी आपको सेवन Electron देगा नहीं, ठीक है, क्योंकि इसके लिए क्या होता है, बहुत ही ज्यादा एनर्जी का क्या होता है, खपत होता है, एनर्जी लॉस होता है, ठीक है, समझ पा रहे होंगे। जैसे सेवन Electron वो देगा, उससे बढ़िया आप है कि वो आप वन Electron डोनेट कर दीजिए, है ना। तो ऐसा है। तो देखिए यहाँ पर आप वन Electron किसी को दे देंगे तो आपका वैलेंसी वन हो जाएगा। अगर टू Electron डोनेट कर देते टू हो जाएगा, थ्री कीजिएगा थ्री हो जाएगा, फोर कीजिएगा फोर हो जाएगा। ये तो फोर तक था। अब फाइव फाइव का थ्री कैसे आ गया? देखिए फाइव अगर किसी भी सेल, किसी भी एलिमेंट का है अगर आउटर मोस्ट सेल में, तो उसका वैलेंसी थ्री हो जाएगा, क्योंकि देखिए फाइव और थ्री लेना हमको आसान होगा, पांच डोनेट करने से आसान क्या होगा, तीन लेना। तो हम लोग किसी भी एलिमेंट से तीन Electron को ले लेंगे, तो इसलिए उसका वैलेंसी क्या हो गया थ्री, और फाइव और थ्री क्या हो जाएगा एट हो जाएगा, उसका सेल कंप्लीट हो जाएगा। देखो हमेशा याद रखोगे किसी भी से, कोई भी एलिमेंट चाहता है कि वो अपने आउटर मोस्ट सेल के Electron को कंप्लीट रखना चाहता है, कोई अनस्टेबल नहीं रखना चाहता है, स्टेबल और एक अनस्टेबल। जैसे अभी हम बात करें सोडियम, तो सोडियम यहाँ अनस्टेबल है। क्यों अनस्टेबल है? क्योंकि इसका जो ये थर्ड सेल या बोले थर्ड थर्ड Orbit जो है वो कंप्लीट नहीं है, थर्ड सेल किसका कंप्लीट नहीं है, तो इसलिए अभी सोडियम क्या है, अनस्टेबल है। सोडियम चाहेगा तो स्टेबल हो सकता है। कैसे हो सकता है स्टेबल? अपना आउटर मोस्ट सेल के वन Electron को डोनेट करके, ठीक है। तो कोई भी एलिमेंट स्टेबल रहना चाहता है। I hope आपको यहाँ समझ में आ गया होगा कि किसके अकॉर्डिंग क्या वैलेंसी होगा। अब हम लोग कुछ और अच्छे तरीके से एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। जैसे देखिए सोडियम है तो इसको हम लोग टू एट वन में बांटे। अभी मैंने बताया जिसके आउटर मोस्ट सेल में, आउटर मोस्ट सेल मतलब कि जो सेल कंप्लीट नहीं है, हमेशा याद रखोगे जो सेल कंप्लीट नहीं है उसके अकॉर्डिंग निकालेंगे। तो देखिए इसका थर्ड सेल तो कंप्लीट नहीं है, इसमें तो एट Electron लेता ना, कंप्लीट नहीं है, तो इसका मैंने क्या बताया वन के लिए क्या आएगा वैलेंसी वन, तो सोडियम का वैलेंसी क्या हो गया वन हो गया। अब यहां समझिए हीलियम, हीलियम का Atomic number क्या होता है टू होता है, तो हम लोग इसको सेल में बांटिए तो फर्स्ट सेल में ही इसका क्या हो गया कंप्लीट हो गया, तो वैलेंसी क्या हो जाएगा जीरो। अब ये मत समझिएगा कि हम बोले कि टू होगा यहाँ पर, जिसका जो भी एलिमेंट का आउटर मोस्ट सेल में उसको बोल दीजिएगा वैलेंसी दो होगा, ये सही है। लेकिन यहां पर मैंने एक चीज और भी बोला था क्या, कि किसी भी सेल का अगर आपका उसका सेल कंप्लीट हो तो उसका वैलेंसी भी जीरो होगा। किसी भी एलिमेंट का अगर सेल कंप्लीट हो तो उसका वैलेंसी भी जीरो होगा। इस चीज को भी मैंने बोला था, इस चीज को ध्यान रखिएगा, क्योंकि हीलियम का सेल तो पहला सेल तो कंप्लीट हो गया ना, दो फर्स्ट सेल में दो ही Electron लेते हैं तो वैलेंसी क्या हो गया जीरो हो गया। इसलिए मैंने इस एग्जांपल को लिया ताकि आपको एक अच्छे तरीके से समझ में आए और कंफ्यूजन मत रखिएगा कि दो है तो दो हो जाएगा, होगा, लेकिन आउटर मोस्ट सेल जब सेल कंप्लीट ना हो उसके बाद अगर टू रहे तब वैलेंसी टू होगा। लेकिन हीलियम के केस में क्या है, यहां पर सेल आपका कंप्लीट है इसलिए वैलेंसी क्या होगा जीरो होगा। अब हम लोग बात करें ऑक्सीजन का, देखिए ऑक्सीजन का Atomic number क्या होता है एट होता है। सेल में बांटेंगे तो टू सिक्स बचा, तो इसका देखिए सिक्स है तो सिक्स का वैलेंसी क्या हो जाएगा टू, टू का रिक्वायरमेंट है तभी तो एट बनेगा और सेल कंप्लीट हो जाएगा और स्टेबल हो जाएगा, तो इसका वैलेंसी क्या हो गया ऑक्सीजन का टू हो गया। अब हम लोग बात कर रहे हैं जैसे नाइट्रोजन का, नाइट्रोजन का Atomic number क्या होता है सेवन, ठीक है। सेल में इसको बांटे टू फाइव, ठीक है, टू फाइव क्या हो गया सेवन हो गया ना, सेल में बांटे। अब देखिए फाइव है, इसको अगर यहाँ तीन Electron मिल जाता है तो ये क्या हो जाएगा, एट हो जाएगा, और ये भी नाइट्रोजन भी क्या हो जाएगा, स्टेबल हो जाएगा। तो फिर फाइव का यहाँ पर आपका इसका वैलेंसी क्या हो जाएगा, थ्री। मैंने बताया था कि अगर किसी भी आउटर मोस्ट सेल के Electron में, किसी भी एलिमेंट के outer most shell valence electron अगर फाइव रहता है तो उसका वैलेंसी क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। तो इसका भी वैलेंसी क्या हो गया, थ्री हो गया। I hope आपको वैलेंसी समझ में आ गया होगा। अब हम लोग बात करेंगे कि किसी भी Compound का फॉर्मेशन कैसे करते हैं, Chemical Compound का फॉर्मेशन कैसे करते हैं। चलिए उस चीज को हम लोग समझते हैं। देखिए H2O ये किसका फॉर्मूला है, वाटर का फॉर्मूला है। ये बना कैसे उस चीज को समझिए। जैसे आपको वैलेंसी समझ में आ गया होगा, इसको समझने में किसी प्रकार का कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा, ठीक है। देखिए इसमें H2O में क्या है, मेनली दो एलिमेंट है, कौन कौन से, एक हाइड्रोजन है, दूसरा क्या है, ऑक्सीजन है। अब देखिए हाइड्रोजन को हम लोग लिख लेते हैं, ऑक्सीजन को लिख लेते हैं, जो जो कंपोनेंट है उसको लिख लीजिए, ठीक है। अब यहां पर हाइड्रोजन का आपका वैलेंसी कितना होता है, हाइड्रोजन का चूंकि Atomic number वन होता है तो सीधी सी बात उसका वैलेंसी भी क्या हो जाएगा, वन, क्योंकि पहला सेल में दो Electron लेता है और उसके पास वन था तो वन तो रिक्वायरमेंट है, मतलब वैलेंसी क्या हो जाएगा वन। मैंने बताया था वन के लिए वन वैलेंसी, तो हाइड्रोजन का वैलेंसी वन आ गया। जिस भी एलिमेंट है उसका नीचे उसी का वैलेंसी को लिखेंगे, तो हाइड्रोजन के नीचे हम लोग हाइड्रोजन का वैलेंसी लिख लें, ऑक्सीजन के नीचे ऑक्सीजन का वैलेंसी, ऑक्सीजन का वैलेंसी क्या होता है टू, अभी हम लोगों ने डिस्कस किया था, ठीक है। ऑक्सीजन का Atomic number क्या होता है आपका, क्या होता है एट होता है, तो उसको सेल में बांटे टू सिक्स में बांटे, तो सिक्स का भी हम बताए थे क्या होता है कि उसको दो Electron का जरूरत है, तो दो Electron किसी से ले लेगा तो एट हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा ना, तो उसका वैलेंसी भी क्या हो गया, दो हो गया, सिक्स के लिए दो वैलेंसी था, ठीक है। अब दो आ गया। अब हम लोग यहां पर क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। तो ऐसे क्रॉस मल्टीप्लाई ऐसे होता है, आपको पता है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, तिरछा गुना भी बोलते हैं। तो H का टू के साथ हो गया, O का वन के साथ, तो क्या बन गया H2O। ये बन गया ना वाटर का फॉर्मूला। आपको समझ में आया कैसे हुआ वाटर का फॉर्मूला? और एग्जांपल से समझते हैं ताकि और कंफ्यूजन दूर हो जाए। जैसे देखिए कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है, तो कार्बन का वैलेंसी क्या होता है, उसके उसके जिस एलिमेंट है उसके नीचे उसी का वैलेंसी लिखिएगा। तो देखिए कार्बन डाइऑक्साइड में दो आपके क्या थे एलिमेंट थे, कार्बन और ऑक्सीजन, उसको हम लोगों ने लिख लिया। कार्बन का वैलेंसी क्या होता है फोर, कैसे, क्योंकि कार्बन का Atomic number क्या होता है आपका सिक्स होता है, सेल में बांटिएगा टू फोर। अभी मैंने बताया था कि फोर जि, जिस भी एलिमेंट का वैलेंस Electron होता है उसका वैलेंसी भी फोर होता है, ठीक है। तो हम लोग कार्बन का वैलेंसी उसके नीचे लिख लिए। ऑक्सीजन का वैलेंसी अभी मैंने बताया था ऑक्सीजन का वैलेंसी क्या होता है टू, तो ऑक्सीजन के नीचे हम लोग ऑक्सीजन का वैलेंसी लिख लिए। और मैंने क्या बोला था उसके बाद क्या कीजिएगा क्रॉस मल्टीप्लाई, तो क्या हो गया सी टू ओ फोर हो गया, ठीक है। अब देखिए दोनों जगह टू टू कॉमन, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, कट हो सकता है ना, तो फिर यहाँ क्या आ गया सीओ टू। समझ में आया कार्बन डाइऑक्साइड कैसे बना? सो टू से टू, टू से टू का टेबल से टू से टू कैंसिल हो गया ना, समझ में आया ना। तो यहाँ क्या बन गया कार्बन डाइऑक्साइड। और एक एग्जांपल समझ लो, जैसे NaCl, ठीक है। अब NaCl बना क्या, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं सोडियम क्लोराइड भी बोलते हैं, ठीक है। तो Na लिख लिया, इसमें क्या क्या एलिमेंट है, सोडियम है और क्लोरीन है, हम लोगों ने उसको लिख लिया। सोडियम का वैलेंसी क्या होता है वन होता है, क्लोरीन का भी वैलेंसी वन होता है। अगर आप इसको निकालोगे तो आप समझ में आ जाएगा, क्योंकि आपका सोडियम का Atomic number क्या होता है इलेवन और क्लोरीन का क्या होता है सेवनटीन, तो आप उसको सेल में बांटो तो आसानी से आपका निकल जाएगा, ठीक है। अब हम लोग यहाँ क्रॉस मल्टीप्लाई किए तो Na वन सी एल वन, तो वन को नहीं लिखा जाता है, तो यहाँ क्या बन गया सोडियम क्लोराइड। आई होप आपको समझ में आ गया होगा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ऑफ किसी भी सेल का, मतलब किसी भी एलिमेंट का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कैसे करते हैं और किसी भी एलिमेंट में मतलब उसका Chemical Compound कैसे फॉर्मेशन कर सकते हैं।